सब्सक्राइब कीजिए Wifi Study चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटेस एक्जाम वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हेलो फ्रेंज विलकम टो वाइफाइब को डाउनलोड करना ना भूले क्योंकि उससे आपकी जीके काफी स्ट्रांग हो जाएगी सब्सक्राइब जैसा कि आप सभी को पता है हमार तीन पैकेज के बारे में सब्सक्राइब यहां पर जितने भी जो वीडियो हैं प्रैक्टिस सब्सक्राइब यहां पर तीन सुझ ज्यादा वीडियो आपको अविलेबल हो रहे हैं इन कोर्स के अंदर साथ में आपके पास पैंड्राइब की ऑप्शन अविलेबल हैं तो अगर आपके कोई कोई है तो आप 702-333-675 पर कॉल या फिर वाटसप कर सकते हैं पहला वड़ क्या है पहला वड़ा है disparity disparity एक नाउन है जिसका मतलब है the quality और state of being different ऐसा मानता तो किसी भी चीज़ के अंदर quality हो या कोई भी चीज़ के अंदर disparity हो यानि की imbalance हो तो उसको अपन कहते है disparity सिनननम क्या है imbalance inequality unevenness या फिर dissimilarity और अंटिनम सह है parity similarity या फिर possibility तो देखिए यहां पर सभी common से वर्ड है कुछ भी ऐसा वर्ड नहीं जो कि आपके पेपर के लिए important है parity फिर भी आप देख सकते हैं एक बार disparity अगर दिस लगया आगे तो यह अपने आप में रूट रही है यानि कि parity का मतलब क्या होता समानता और दिस लगया तो यानिकि इस अमानता दिखते हैं इसका example suddenly there is a disparity in healthcare treatment among the economic class यानिकि एकदम sadly there is a sadly क्या होगा यहां पर काफी आप समानता है किसके अंदर healthcare treatment के अंदर इसके अंदर economic class के अंदर okay इसलिए कहा गया है sadly there is a disparity in healthcare treatment among the economic classes word forms कहा है disparage disparaged and disparaged और related word कहा है disparage यानिकि उपेक्षा करना और इसका origin कहां से Latin word से इसका origin है यानिकि Latin word होता है paratus जिसका मतलब है parity यानिकि समानता अब देखते हैं इसके trick देखिए बहुत आसान है typewriter ने कहा this page औ डिस see the dollar person ने typewriter को type करने के लिए दिया एक page तो English का और एक page Hindi का तो typewriter ने क्या कहा कि this page और दिस page दोनों की rate में क्या है disparity है यानिकि दोनों की rate में ऐस समानता है अब्वेस है आपको पता होगा कि Hindi की typing की rate और अगर आपको English का page को type कर वाना जो दोनों की rate different होती है तो यही typewriter ने कहा, टाइपड़ेटर ने कहा कि this page और this page की rate में disparity है यानि कि ऐसा मांता है, तो page को आपन parity से relative कर रहे है, यानि कि यहां पर देखे this भी लिखा रहा रहा है और page भी लिखा रहा रहा है, तो यानि कि this page को आपन- disparity इसे लेट करके से याद कर रहे हैं देखते हैं next word stagnate stagnate verb है जिसका मतलब है cease developing become inactive और dull गलती हीन होना या फिर विक्सित ना होना तो कोई भी चीज जब वो develop होना बंद हो जाए inactive हो जाए dull हो जाए बहुत ही low हो जाए तो उसको अपन कहते है stagnate synonyms कहा है be sluggish lie dormant be inert language या फिर या फिर स्टेंट स्टिल और एंटियम्स कहा है flourish grow improve या फिर स्टेंथन तो देखिए यहां पर दो बहुत important है आपके paper के लिए sluggish और dormant यह paper में कई बार पूछे गया है ठीक है language तो बहुत common word है आप paper में नहीं पूछा जाता बहुत common है example because john needs more money and his current salary has been stagnate for three years he is looking for a new job यानि कि john को और पैसे की जरुवत है और उसकी जो current salary है वो विक्सित नहीं हो रही है पिछले तीन साल से इसलिए वो नए जॉब की तलाश कर रहा है work forms का है stagnate stagnated and stagnated और later word का है stagnate यानि कि showing no activity dull and sluggish और इसका origin कहा प्योगे तो stagnate हो जाओगे तो देखिए अगर कोई रोज रोल स्टैग पिएगा तो कैसा हो जाएगा लाइफ में stagnate हो जाएगा यानि कि development नहीं कर पाएगा उसका करियर डबलप नहीं हो पाएगा तो देखिए इस तरीके से अपन रोल स्टैग का नाम सभी ने सुना है तो इस तरीके से अपनो रोल स्टैग को पिएगा तो क्या वो आगे बढ़ पाएगा नहीं बढ़ पाएगा कैसा हो जाएगा stagnate हो जाएगा उसका career यानि कि विक्सित नहीं होगा दिखते next one desperate desperate कहा है का adjective है जिसका मतलब है feeling or showing a hopeless sense that a situation is so bad as to be impossible to deal with यानि कि कोई ऐसी feeling या फिर ऐसी कोई hope जिसको आगे नहीं बढ़ सके जिसको deal करना आपके लिए impossible हो या बहुत जदा उदास हो जाएं आशाहीन हो जाएं उसको अपन कहते हैं desperate यह adjective है सिनननम सके desperate hopeless distressed dejected downhearted and despodent cheerful composed and helpful तो यहां पर एक बहुत अच्छा word है despodent इसके कुछ दिन पहले आपने trick बनाएं तो अगर आपको याद होता हो कि इंडियन बच्चे despodent नहीं होते हैं ओके तो ऐसे करके कि बहुत लोगों ने trick भी बनाएं थी और कुछ दिन पहले अपने वर्ट कारप किया था और बहुत important भी है despodent यानि कि आशाहीन होना और इसके example देखते हैं the collapse of his business made him desperate यानि कि जो collapse उसका business जो खदम हुआ उसके वज़े से वो कैसा हो गया आशाहीन हो गया origin कहां से Latin words है desperatus से जिसका मतलब है deprived of hope यानि कि hope से दूर हो जाना ओके आशाहीन हो जाना अब देखते हैं इसके trick देखें कई कई लोग हो गरवालों से separate होके desperate हो जाते हैं तो कई लोग ऐसे होते हैं जो की homesick होते हैं आपको पता होगा आपके आस-पास भी ऐसे कई सारे दोस्त होंगे आपके जिनको घर पे रहना बहुत पसंद है जो घर से दूर रहना रहते है तो कैसे हो जाते हैं परेशान हो जाते है तो क्या बोल रहें कि कई लोग खरोलों को हो कैसे हो जाते हैं desperate हो जाते हैं यानि कि आशाहेन हो जाते हैं तो देखे स को people desperate directly कर सकते हैं दोनों सुनने स्पूरीट काफ़ी similar स cuma word है separate desperately for eight okay तो अगर आप separate हो गयो तो घरवालों से कैसे हो जाओ आप कैसे हो जाओगे desperate हो जाओगे यानि कि आशाहीन हो जाओगे दिखते हैं next word क्या है precipitate precipitate एक verb है जिसका मतलब है cause an event or situation typically one that is undesirable to happen suddenly unexpectedly or prematurely to bring about especially apparently यानि कि कोई भी चीज जो कि अचानक से हो जाए suddenly हो जाए unexpectedly हो जाए तो इसको अपन कहते है precipitate होना synonyms का है cause, lead to, bring about, appear suddenly और antonyms का है to be seized, to be blocked तो देखे precipitation भी आपने एक word सुना होगा precipitation जिसका मतलब बारिश भी होता है तो इसका इस word का origin भी वहीं सही है कि कोई भी चीज अगर बारिश भी कैसे suddenly होती है तो वहां से इसका word भी origin निकाला था गया और इसका actual meaning क्या है precipitate का क्या होना एकदम से कोई भी चीज हो जाना अब देखते है इसका example although economist cannot be certain it is presumed that raising real estate market will be precipitate new jobs यानि कि although economist है वो certain नहीं है लेकिन फिर भी क्या कर रहे है presume कर रहे है कि अगर real estate आगे बढ़ेगा तो अचानक से क्या होगा नए jobs का creation होगा और इसके work forms कैसे है precipitate precipitated and precipitated ओके और इसके trick दिखते है आजकल precipitation precipitation precipitate होती है तो देखिए आजकल precipitation आगर आपने देखा ओगा global warming करल योह रष यह कभी बारिश ओती है okay कभी बारिष के time पर बारिश नहीं होती है तो ऐसा कैसा होना है सब सब कुछ कैसा होने लग जा क्लामिट प्रेशिपिटेंट होने लग जा यह है तो इस तरह केसे आप Ting को अजिए सब कर सकते हैं या यारी की अचनक छो होना तो आजकल जो बारिश है वो कभी घुन इसी भी टाम पर अचानक से हो जाती है देखते है next one Ascribe, Ascribe एक verb है जिसका मतलब है regard something as being due to a cause तो किसी भी चीज का उत्तरता ही तहराना, किसी भी चीज का credit किसी को मिलना चाहे वो सही हो गलत हो तो इसको अपन कहते है ascribe, Synanorms के attribute, accredit, give the credit for या फिर चॉकप और इसका example क्या है the doctors tried to ascribe the baby's conditions to parental negligence but test showed that he had a rare virus यानि कि doctor ने क्या क्या कोशिश करी कि जो baby की condition है वो किसको parents की negligence के वज़े से हुई है लेकिन test ने क्या show कर दिया कि वो rare virus के वज़े से हुआ है word forms क्या है ascribe, ascribed and ascribed और related word क्या है ascription यानि कि the attribution of something to a cause origin कहां से है Latin words से है अब देखते है इसके trick subscribe करोगे तो हमारी team आपके सवालों की ascribe होगी तो देखिए अगर आपने wifi study subscribe कर रखा है और आप कोई question पुछेंगे तो हम उत्तरदाई हैं आपको उसके सवाल का जवाब देने के लिए ठीक है अगर देखिए आपको सवाल पूछ रहे हैं जो कि आपके लिए important है जैसे कि अपना GK का कोई है जो वीडियो है जिसके अगर आप कोई सवाल पूछें तो हम क्या है subscribe है उत्तरदाई है कि उसका answer आपको देंगे तो subscribe करोगे तो हमारी team आपके सवालों की subscribe करें होगी तो देखिए subscribe कितने similar से word है जिनको आपने लेट करके इसे याद किया है तो जितने भी चीजों के आपने subscribe कर रहा है जितने भी चैनल को अगर आप वहाँ पे कुछ भी पूछते है तो वो लोग क्या है आपके subscribe है यानि कि उत्तर आई है आपको कोई भी चीज को answer देने के लिए जो आपने सवाल पूछा है तो इस तरीके से अपने subscribe और subscribe दोनों को relate करके से याद कर रहे हैं देखते है next word repression repression एक noun है जिसका मतलब बढ़िए act of subduing someone or something by force किसी भी चीज़ का दमन हो जाना किसी भी चीज़ को suppress कर देना किसी भी चीज़ को force से नीचे ले आना उसको आपन कहते है repression synonyms कहा है suppression, killing, quashing, subduing या फिर crushing और अन्टनों कहा है freedom या फिर liberty ओके अब यहाँ पर आगर आपने important words की बात करें तो यह यह दो-तीन words बहुत important है एक और यह दो words और इसका example क्या है strict rules of the boarding school served as a repression for students यानि जो strict rules है boarding school के उन्होंने क्या कर दिया है दमन कर दिया है students का okay उनको बहुत ज़्यादा force कर दिया है अब इसके word forms का है repress, repressed and repressed और related word कहा है repress यानि के subdued by force origin कहां से Latin word से है अब देखते है इसके trick देखिए बहुत आसन है press से पंगा लिया तो press ने repression किया तो अगर कोई देखिए यह कौन है आसराम बाबू है आसराम है यह कौन है इनके समर्थक है और साथ में इन लोगों ने क्या किया था press के साथ में इनके लड़ाय होगी है जनता को actually case जो भी होता है वो supreme court high court बात में सुनाता लेकिन जो press ने पहले किसी को बोल दिया कि यह सही है या फिर यह गलत है तो आम audience भी उसी को यह सही मानती है तो इन लोगों ने क्या किया था press से पंगा लिया तो press ने क्या क्या repression क्या यानिकि इनको खतम कर दिया इनक कि बिल्कुल इनका जो career है वो बिल्कुल ही कतम हो गया तो इस तरीके से press को repression से अपन लेट करके याद कर सकते हैं ओके दोनों कितने similar से word है और media को power तो आपको पता ही है तो इस तरीके से इस word से लेट करके अपन याद कर सकते हैं next word है vacate एक verb है जिसका मतलब है leave a place that one previously occupied को कोई भी चीज को निकालना खाली करवाना ओके उसको बिल्कुल open कर देना उसको अपन क्या करते हैं vacate करना synonyms कहें evacuate go away from depart from exit from या फिर वाइट एंटरिम कहें occupy करना inhabit करना example देखते हैं although the war had ended the army refused to vacate the destroyed city यानि कि war खतम हो गई है फिर भी army ने refuse कर दिया है उस city को destroyed city को खाली कर करने से वह फर्म क्या है vacate vacated and vacated और origin कहां से लैटिन वर्ट से है अब देखते हैं इसके ट्रिक बहुत आसान है देखिए vacation पर गये थे पिछे से second inning vacate किया कराया तो देखिए अगर आपने लगो रहे हो मुन्ना भाई मुवी देखिए तो आपने यह चीज जरूर था तो vacation से अपन vacation से vacate को मैं relate करके आपको याद करवा रहा हूं okay कि vacation पर गये थे तो पिछे से second inning home vacate करवाया यानि कि खाली करवा दिया okay तो किसी भी चीज को खाली करवाना निकाल देना किसी भी चीज को उसको अपन vacate कहते है next word अपना dilemma dilemma एक noun है जिसका मतलब है situation in which a difficult choice has to be made between two or more alternatives especially one that are equally undesirable कोई भी चीज जिसमें आप बहुत ही दुविधा में हो और समंजस में हो confused हो okay आपको समझ नहीं आ रहा हो क्या करना है कौन से रिजन लेना है तो इसको अपन dilemma कहते है okay confusion in resoluteness quadri predicament puzzle या पर conundrum और clarity straightness या पर solution यहाँ पर इस काफी word important है quadri important है predicament important है puzzle तो आपके लिए common और conundrum भी important है ठीक है in resolute in resolute भी आपको जान रखना है तो यह चारो वड़ आपके लिए important है आपको मैंने बता है common से example देखते है our teacher presented us with a dilemma when he shared that we could choose where to take our yearly field trip याने कि जो teacher है उन्होंने हमें बहुत ही dilemma में डाल दिया जब उन्होंने हमसे पूछा कि आपको चूज करना है कि आपको यह लिए जो field trip है वो कहां पर जानी है कहां पर लेके जाना है origin कहां से ग्रीक वर्ट से है ठीक है डी मतलब twice dilemma मतलब premise यानि कि किस सीज में आपको जाना है ओके दो रास्ते जब आ जाते हैं आपके सामने ऐसे तो अपन क्या आ जाते है डेलमा में आ जाते है एक्जाम ट्रिक देखते हैं दिल्ली जाऊं या नहीं डेलमा में हूं तो दिल्ली को म जाते हैं फिर आप क्या करते हैं जिस दोस्त ने आपके प्रिपरेशन दिली से कर रखिये उससे आप सलाम शोरा करते हैं अपने पैरेंट से पूछते हैं तो इस तरीके से आप इसे याद कर सकते हैं कि दिल्ली जाऊं या नहीं डेलमा में हूं यानि कि आप दूविदा मे एंटरिम से हैं friendly, concerned या फिर attaist अब देखते हैं इसका example as aloof creatures most cats prefer to be alone यानि कि जो यह बहुत ही अलग से creature बना गए हैं इसलिए cats कैसे अलग रहना ही पसंद करती है लेटर वट का है aloofness यानि कि meaning a state of being distant या फिर remote अब देखते हैं इसके trick अलग हो गया अलूफ हो गया तो देखिए कितना similar से हिंदी वर्ट से ही आप अपनी जो vocabulary इंग्लिश के words है उनको याद कर सकते हैं कितने सारे ऐसे words होते हैं जो कि अपने हिंदी words में से derived होते हैं जैसे कि अलग होना अलूफ होना अलग और अलूफ यह कोई जादा अलग word नहीं है अगर आप तोड़ा देखेंगे इसको एक दुबार या यूज कर लेंगा अलग की बज़या अलूफ यूज कर लेंगे तो कभी नहीं भूल पाएंगे इसको तो अलग हो गया अलूफ हो गया यानि कि बिल्कुल ही प्रिथक हो गया दूर हो गया आज का अपना last word है acute अजेक्टिव है जिसका मतलब है present और experienced और experienced और to be a severe or intense degree okay कोई भी चीज जो की बहुत ही wicked होती है critical होती है drastic die या फिर severe okay उसको अपने acute कहते हैं काम, dull, mild या फिर modest तो modest वर आपके लिए important है okay देखते है example Jim will not leave much longer because he has an acute case of brain cancer यानि कि Jim ज्यादा time तक नहीं रह पाएगा because उसके बहुत ही wicked कैसा है बहुत ही critical है brain cancer, related word कहा है acuteness यानि कि बहुत ही ज्यादा wicked था और acutely यानि कि बहुत ही wicked वाली स्तथी अब देखते है इसके trick देखे बहुत ही आसान है इतने cute बच्चे को acute disease हो गया तो देखिए यह बहुत ही cute सा बच्चा है इसके कैसे हुआ रहता है hy ुट ही को acute disease हो गया याने कि बहुत ही wicked disease हो गया ओके और अभी आपन सारे words जो आपने आज करे हैं उनको आपन revise करेंगे friends आज जो आपने पहला word cover-up किया था वो अपना क्या था disparity याने कि टाइप रेटर ने कहा this page और this page की rate में disparity है याने कि दोनों ही अलग है रोज रोल स्टेक्ट प्योगे तो stagnant हो जाओगे याने करियर विकसित नहीं होगा कई लोग घरवालों से separate होके disparate हो जाते हैं तस्परेट हो जाते हैं याने कि आशाहीन हो जाते हैं आजकल precipitation precipitate होती है यानि कि अच्छानक से हो जाती है सब्सक्राइब करोगे तो हमारी टीम में आपके सवालों कि एस्क्राइब होगी यानि कि जवाब दही कहोगी उत्तर दही होगी प्रेस से पंगा लिया तो प्रेस ने रिप्रेशन किया यानि कि दमन कर दिया वेकेशन पे गये थे पीछे से second inning vacate कराया यानि कि खाली कराया दिली जाऊ या नहीं dilemma में हूँ यानि कि असमंजस में हूँ अलग हो गया अलूफ हो गया यानि कि अलग हो जाना दूर हो जाना और साथ में last word क्या था cute बच्चे को भी acute disease हो गया यानि कि बहुत ही wicked या फिर cautious okay तो C यहाँ पर सही answer है बहुत लोगों ने सही दिया है और आज का जो question दे है जो भी एक synonym है जो कि है dollars बहुत ही असान और बहुत ही अच्छा word है okay उम्मीद है यह paper में आपको देखने को मिलेगा आने वाले और आपको comment करके इसका answer करना है और trick बनाओ तो जाने में देखते हैं friends मैंने आपको वर्ट यह था था वर्ट बहुत अच्छा वर्ट था वर्ट वर्ट ओके जिसका मतलब था homeless तो दो ट्रिक आये कविता जी की और थोर देते हैं तो कैसे हो जाते है homeless हो जाता है तो इस तरीके से इन्होंने migrant को vagrant से कितने अच्छी जारी किसे लेट किया है उम्मीद है यह वर्ट आप लाइफ में कभी नहीं बूलेंगे और आज की आपको बनानी है वह प्रोलॉंग के बनानी है बहुत अच्छा वर्ट है प्रोलॉंग और कमेंट करके इसकी ट्रिक आपको बतानी है friends उम्मीद है काफी लोग को इससे फायदा होगा और sentence framing की बात करें तो यश्वीर जी ने बहुत अच्छा sentence frame किया है स्वाती जीने देखिए एक life से एक lesson life का एक lesson होता है उससे देखिए इन्होंने पुरा का पुरा sentence फ्रीम किया है तो यह बहुत अच्छा sentence था और इन्हों दस के दस वो क्या है यहां पर यहां पर use करें जैसे देखिए vigilant है okay उसके बाद में काफी साथ सब्सक्राइब नहीं किया है और यहां पर देखिए यश्वीर जी ने भी एक corporate world में जो lifestyle होती है जो काम करने का तरीका होता है उससे लेट करके पुरा sentence फ्रीम किया है तो भी दे फ्रेंट्स आपको इससे बहुत फायदा मिलेगा और आप भी कोशिश करेंगे कि आज के दस जो vocab है उनसे sentence फ्रीम करें सके तो फ्रेंट्स यह आज का अपना session था दस vocab थे आपके लिए उम्मीद आपको यह वीडियो का फ़संद आ होगा आप इसे